नमस्कार, khabro ka panchnama में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंशिका। हम लेकर आए हैं आपके लिए देश दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिनके विश्लेषण के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद है Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor Manish, बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। पीएम मोदी ने शुरू किया विश्व का सबसे बड़ा वैक्सीन अभियान, पूरी दुनिया ने माना भारत का लोहा। खुफिया एजेंसियों को मिली जानकारी, गणतंत्र दिवस परेड के दौरान उत्पात मचाएंगे किसान संगठन। बंगाल चुनाव करीब आते ही तृणमूल सांसद nusrat jahan ने खेला मुस्लिम कार्ड, कहा बीजेपी की सरकार बनी तो बंगाल में मुसलमानों की उल्टी गिनती हो जाएगी शुरू। उद्धव ठाकरे की नई पैंतरेबाजी से अघाड़ी में हड़कंप, औरंगाबाद का नाम नहीं बदल पाए तो Osmanabad को dharashiv करने की शुरू की तैयारी। अमेरिका का चीन को बड़ा झटका, Xiaomi पर अमेरिका ने की कार्रवाई तो चीन ने प्रतिबंध को बताया अंतर्राष्ट्रीय नियमों के खिलाफ। रुक करते हैं पहली खबर का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आज देश भर में कोरोना के खिलाफ वैक्सीन अभियान को लॉन्च किया। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि इतिहास में इतना बड़ा वैक्सीनेशन अभियान कभी नहीं चला है। बताया गया है कि वैक्सीनेशन का खर्च सरकार उठाएगी और वैक्सीनेशन के पहले चरण में तीन करोड़ लोगों को टीका लगाया जाएगा। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने कहा कि भारत ने इस महामारी से जिस प्रकार से मुकाबला किया उसका लोहा आज पूरी दुनिया मान रही है, लेकिन हिंदुस्तान के विपक्ष को मिर्ची लग गई है। डॉक्टर मनीष, आखिर अब वैक्सीन अभियान शुरू हो गया है, विपक्ष को क्यों मिर्ची लग रही है और एक भारत के ऊपर भी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर हो गई है क्योंकि पूरी दुनिया की ओर से मदद की गुहार लगाई जा रही है वैक्सीनेशन को लेकर।
मोदी सरकार ने आज इतिहास रचा है और आज का दिन हर हिंदुस्तानी के लिए एक गर्व का दिन है, क्योंकि कोरोना के कहर से पूरी दुनिया जूझ रही थी और हिंदुस्तान कुछ चंद मुल्कों में है जिन्होंने अपना वैक्सीन खुद डेवलप किया, वो भी एक साल के अंदर। और अब दुनिया का सबसे बड़ा वैक्सीन अभियान जिसमें 300 मिलियन, ये पॉपुलेशन इतना ज़्यादा है कि ये अकेले आप जोड़ लें तो अमेरिका से ज़्यादा पॉपुलेशन जो है वो उसको वैक्सीन से जो है दिया जाएगा। हिंदुस्तान में ये प्रायोजन चल रहा है। और आपने बिल्कुल बात सही कही कि पूरी दुनिया की नज़र हिंदुस्तान की ओर है। ये लोग मदद मांग रहे हैं और ब्राजील से आज खबर आई है कि ब्राजील ने कहा है कि वो सिर्फ और सिर्फ हिंदुस्तान के ही वैक्सीन का इस्तेमाल करेंगे अपने यहाँ, तो जिम्मेदारी भी है। और यही जो सारा कुछ जो हो रहा है उसका क्रेडिट प्रधानमंत्री मोदी को जाएगा और इसलिए विपक्ष को मिर्ची लगी हुई है। और इतनी ज्यादा ये मिर्च लगी है कि ये अभी तक तो ये मोदी की घृणा में देश के खिलाफ बोलते थे, अब ये इंसानियत के भी दुश्मन हो गए हैं। ये सवाल उठा रहे हैं कि ये वैक्सीन अभी टेस्टेड नहीं है, इसका क्या साइड इफेक्ट होगा, बीजेपी वाले खुद क्यों नहीं लगा रहे हैं। अच्छा, दिक्कत क्या हो रही है कि जो इनके चीफ मिनिस्टर हैं कांग्रेस पार्टी के पंजाब में, उन्होंने कहा कि ये तो संजीवनी है, बहुत अच्छा है। और विपक्ष में सबसे ज्यादा प्रधानमंत्री मोदी को क्रिटिसाइज करने वाली ममता बनर्जी, वैक्सीनेशन चल रहा है केंद्रीय के द्वारा, केंद्र सरकार वैक्सीनेशन का प्लान कर रही है, वो प्रोग्राम चला रही है, और बंगाल के अंदर जिन जिन जो फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं, जो मेडिकल स्टाफ्स हैं, जिनको वैक्सीन दिया जा रहा है, उनके <laughs> साथ ममता बनर्जी ने एक चिट्ठी डाल दी है, उसमें अपनी तस्वीर लगा दी है कि ये ममता बनर्जी कर रही है। ये तो फ्रॉडगिरी है इन लोगों का, ये फर्जीवाड़ा इस तरीके से कर रहे हैं। दरअसल विपक्ष मुद्दा विहीन हो गया है, विचारधारा विहीन हो गया है, और कांग्रेस पार्टी तो उसकी तो हालत क्या है इस पे तो कुछ कमेंट भी नहीं किया जा सकता। कम से कम आज कांग्रेस पार्टी को यह कहना चाहिए था कि हिंदुस्तान ने ये जो मुकाम हासिल किया है वो सत्तर साल से जिस तरीके से अलग-अलग सरकारों ने, कांग्रेस के गवर्नमेंट्स ने साइंस एंड डेवलपमेंट रिसर्च में जो हमने इंस्टीट्यूशंस बनाए हैं, जो खर्च किए, उसका ये नतीजा है। कम से कम ये बोल करके वो इस हर्षोल्लास के मौके का एक हिस्सेदार बन सकते थे, भागीदार बन सकते थे। लेकिन ये सिर्फ देश को नीचा गिराने के लिए, देश को बदनाम करने के लिए सवाल पूछते हैं जो देश की जनता पसंद नहीं कर रही है।
जी, रुक करते हैं अगली खबर का। दिल्ली की सिंघू, टिकरी व गाजीपुर आदि सीमाओं पर किसान संगठनों के लोग धरने पर बैठे हैं। इस बीच खुफिया एजेंसियों को हैरान करने वाले इनपुट मिल रहे हैं। कुछ आंदोलनकारी किसान गणतंत्र दिवस के मौके पर ट्रैक्टर ट्रॉली लेकर दिल्ली कूच करने की कोशिश कर सकते हैं। वामपंथी किसान संगठन इसके लिए तैयारी में जुटे हैं। ये भी सूचना मिल रही है कि कुछ किसान मोबाइल के जरिए 10-10 या 20-20 की संख्या में आपस में संपर्क में रहेंगे। अलग-अलग होकर वे परेड देखने के बहाने राजपथ पर पहुंचेंगे। इसके बाद अचानक 100 से 200 किसान राजपथ पर पहुंचकर नारेबाजी कर सकते हैं। गणतंत्र दिवस परेड में बाधा डाल सकते हैं। डॉक्टर मनीष, इतना बड़ा खुफिया इनपुट एजेंसियों के हाथ लगा है, किस तरह से किसान वहां पहुंचेंगे, उनको रोकने के लिए क्या-क्या तैयारियां की जा रही हैं?
देखिए, ये बहुत ही चौंकाने वाली जानकारी खुफिया एजेंसी के हाथ लगी है कि ये लोग दर्शक दीर्घा में आम नागरिक बनकर के घुसेंगे और अचानक से परेड जिसमें होता रहेगा, ये उसमें कूद पड़ेंगे ताकि इनको पूरी इंटरनेशनल मीडिया और पूरी जगह उनको हाईलाइट करके दिखाया जा सके कि भाई गणतंत्र परेड के दौरान ऐसा, क्योंकि इनकी मंशा ही यही है। ये जो ट्रैक्टर से ये जो बाकायदा एक रिहर्सल कर रहे थे, उस दौरान भी कुछ किसानों ने कहा था कि उस दिन हम लोग ऐसा हंगामा करेंगे कि जिससे पूरी दुनिया की मीडिया उसे छापने, उसे दिखाने के लिए विवश हो जाएगी। और यही इनकी साजिश का जो खुलासा हुआ है, जो खुफिया एजेंसीज को जो जानकारी मिली है, वो जानकारी ये है कि अलग-अलग देश के अलग-अलग कोने से ये किसान संगठन के कार्यकर्ता, ये अर्बन नक्सल, ये वामपंथी, ये कांग्रेसी, ये दिल्ली के अलग-अलग होटलों में छिपे हुए हैं और इनकी तलाशी जारी है। साथ ही साथ Delhi Police ने सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी लगाई है कि सुप्रीम कोर्ट से इस तरह का कोई गाइडलाइन आ आ सके जिसमें साफ-साफ ये बताया जा सके कि किसान अपने ट्रैक्टर्स के साथ दिल्ली में प्रवेश नहीं करेंगे। वैसे इंतजाम के तौर पे दिल्ली में पहली बार ऐसा होगा कि जब 26 जनवरी के दौरान कंप्लीट लॉकडाउन कर दिया जाएगा दिल्ली के दिल्ली के अंदर, और दिल्ली के सड़कों पे पैरामिलिट्री फोर्सेस और आर्मी को तैनात किया जाएगा कि ताकि ये किसान संगठन उत्पात न मचा सके। साथ ही साथ इन सारे इनके नेताओं को ट्रैक किया जा रहा है जो इस तरह की साजिश में शामिल हैं और उनके खिलाफ भी कार्रवाई की जाएगी। कहने का मतलब यह है कि ये किसान आंदोलन अब ये किसान आंदोलन नहीं रहा। पहले से ये पॉलिटिकल मूवमेंट था, पॉलिटिकल प्रोटेस्ट था, और अब ये कंप्लीट एक उग्रवादी नक्सली अर्बन नक्सल मूवमेंट में कन्वर्ट हो गया है और इसके खिलाफ सरकार को और सुप्रीम कोर्ट को सख्त से सख्त कार्रवाई करने की आवश्यकता आ गई है।
जी चलिए अब बात करते हैं बंगाल की। पश्चिम बंगाल में विधानसभा चुनाव से पहले तृणमूल कांग्रेस की सांसद नुसरत जहां ने मुस्लिम कार्ड खेल दिया है। नुसरत जहां का कहना है कि भारतीय जनता पार्टी बंगाल में सत्ता में आ गई तो मुसलमानों की उल्टी गिनती शुरू हो जाएगी। इस मुद्दे पर भाजपा ने तृणमूल सुप्रीमो ममता बनर्जी को घेरना शुरू कर दिया है। तृणमूल कांग्रेस अपनी सत्ता बचाने में जुट गई है। ऐसे में अब भाजपा पर सांप्रदायिक और विभाजनकारी राजनीति करने का आरोप लगाती रही है। डॉक्टर मनीष, अब जिस तरह से नुसरत जहां ने मुस्लिम कार्ड खेलना शुरू कर दिया है बंगाल में, क्या उसके बाद ममता बनर्जी को लगता है कि वो अपना अस्तित्व वहां बचा सकती है?
देखिए, जब आप कहीं का ईंट कहीं का डोरा को उठा करके आप एमपी बना देंगे, जिसके पास कोई ज्ञान नहीं हो, जिसके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं हो, राजनीति करने का, भाषण देने का, बयान देने का कोई इल्म ना हो तो ऐसे लोग जो फिल्म कलाकार आप उधार से उठा करके लेकर के आते हैं तो उनके मुंह से इसी तरह की बातें निकलती है। ये मूर्खतापूर्ण दिया गया बयान कि अगर भारतीय जनता पार्टी बंगाल में सरकार बना लेती है तो मुसलमानों की उल्टी गिनती शुरू हो जाती है। उन्होंने साथ-साथ ये भी कह दिया कि जहां-जहां भारतीय जनता पार्टी की सरकार आई है वहां पे मुसलमानों की उल्टी गिनती शुरू हो गई, अब वो बंगाल में भी होगी। अब इस इसको कह सकते हैं कि जो मूर्खतापूर्ण बयान देने वाली सांसद नुसरत जहां से ये पूछना चाहिए कि इस देश के अंदर में केंद्र में भारतीय जनता पार्टी की सरकार है तो पूरे देश में क्या मुसलमानों की उल्टी गिनती शुरू हो गई है? नुसरत जहां बताएंगी कि सरकार की, केंद्रीय सरकार की कोई एक ऐसी पॉलिसी, एक ऐसी योजना, एक ऐसा प्लान जिसमें मुसलमानों को एक्सक्लूड किया गया हो, चाहे वो किसी तरह की योजना हो केंद्र के द्वारा। और इनको तो ये भी नहीं मालूम, ये तो फिल्म बनाने वाले लोग हैं, गाना बजाना करके ये लोग पॉपुलैरिटी ये लोग पाए, और इस तरह की जो पार्टियां जो लोग जिसको कह सकते हैं कि हम लोग कहते हैं कि बिना पेंदी का लोटा जो डगमगाता रहता है, तो तृणमूल कांग्रेस ने तो ऐसे ही लोगों को भर दिया जिसके पास अपने कार्यकर्ता को टिकट देने के लिए इनके पास जो है सामर्थ्य नहीं है, तो ये टॉलीवुड बॉलीवुड से किराए पे नेता को हायर करते हैं। तो ऐसे लोगों से ये भी पूछना चाहिए, ये बताना चाहिए इनको कि केंद्र में जो माइनॉरिटी मिनिस्ट्री है, अल्पसंख्यकों के लिए जो काम करती है, क्या पिछले छह साल में उसने जो काम किए हैं वो पिछले सत्तर साल के किसी भी सरकार के अंतर्गत किए गए काम से कम है या ज्यादा है? अगर इतनी भी अगर उसने पढ़ाई कर ली होती तो नुसरत जहां के मुंह से इस तरह के बयान नहीं निकलते। दरअसल दिक्कत यह है कि ममता बनर्जी के हाथ से मुसलमानों का वोट बैंक फिसला जा रहा है। वो फिसला इसलिए जा रहा है क्योंकि वहां पे ओवैसी और फुरफुरा शरीफ का जो पीर ज्यादा है वो लोग पार्टी बना करके मुसलमानों के वोट को लेने वाले हैं, और इसी को बचाने के लिए तृणमूल कांग्रेस, ममता बनर्जी, अभिषेक बनर्जी और इनके तमाम जो चट्टे बट्टे हैं, नुसरत जहां हो या फिर और भी मौलाना किस्म के जो नेता हैं, ये मुसलमानों को भड़काने के काम में जुट गए हैं। ये डर दिखाया जा रहा है कि भारतीय जनता पार्टी अगर आ गई तो बंगाल गुजरात बन जाएगा। वैसे मैं आपको बता दूं, बंगाल जिस दिन गुजरात बन जाएगा, बंगाल के लोग खुशहाल हो जाएंगे, वहां नौकरियां मिलेगी, इंडस्ट्री आ जाएगी, सड़कें बन जाएंगी, वहां पे लोगों को, देश भर में बंगालियों को नौकरी के लिए दर दर की ठोकरें नहीं खानी पड़ेगी। और यही आज की हकीकत है।
जी, चलिए अब नजर डालते हैं अगली खबर पर। महाराष्ट्र में शहरों का नाम बदलने को लेकर महाविकास अघाड़ी में जंग छिड़ी हुई है। पहले ही औरंगाबाद का नाम संभाजीनगर रखने को लेकर शिवसेना और कांग्रेस के बीच तनातनी चल रही है। इस बीच शिवसेना ने Osmanabad का नाम Dharashiv रखने की तैयारी भी शुरू कर दी है, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने फिर से उद्धव ठाकरे की इस पैंतरेबाजी को नकार दिया है। कांग्रेस का कहना है कि शिवसेना को शहर के इतिहास के बारे में जान लेना चाहिए। Osmanabad का नाम बदलने को लेकर दोनों दलों का मतभेद और गहरा गया है। डॉक्टर मनीष, अब जिस तरह से पहले ही औरंगाबाद का नाम बदलकर संभाजीनगर रखने पर कांग्रेस और शिवसेना के बीच विवाद तो चल ही रहा था, अब शिवसेना की ओर से Osmanabad का भी नाम बदलने की तैयारी शुरू कर दी गई है, ये तो और गहरा विवाद हो जाएगा।
देखिए, उद्धव ठाकरे अजीबोगरीब किस्म की राजनीति करते हैं। ये एक Twitter हैंडल है इनका सरकारी, और वहां जो कैबिनेट का जो डिसीजन होता है वो ट्विटर के जरिए वो बताते हैं। उसमें लगातार ये दूसरी बार ऐसी घटना घट रही कि जब उन्होंने औरंगाबाद को जब एड्रेस किया था तो वो लिखने में आगे लिख देते हैं संभाजी नगर, और इसी तरीके से Osmanabad के में कोई कॉलेज खुलने वाला है, कुछ वहाँ पे नई घोषणा की जा रही थी तो उसमें उन्होंने आगे रख दिया Dharashiv उस्मान Osmanabad. अब लोगों ने वहां पे मीडिया वालों ने कर दिया कि भाई उद्धव ठाकरे अब इसका नाम बदलने वाले हैं। कांग्रेस पार्टी साफ साफ कह चुकी कि भाई इस तरह का नाम जो है बदलने का जो कार्यक्रम कॉमन मिनिमम प्रोग्राम में नहीं था। तो कहने का मतलब यह है कि उद्धव ठाकरे रोज नए नए पैतरेबाजी कर रहे हैं, बस इस चीज को बताने के लिए कि वो अब तक हिंदुत्व के एजेंडे पे कायम है। और कांग्रेस पार्टी ये बात साबित करने में जुटी हुई है कि ये जो सरकार चल रही है, ये तीन अलग-अलग साइज के पहिए की जो सरकार है वो कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के ऊपर ही चलाई जा रही है और इसके अलावा कोई फैसला होता है तो हम इसके साथ नहीं है। मतलब ये कि हर दिन उद्धव ठाकरे अपनी कुर्सी बचाने के लिए कांग्रेस से मिन्नतें करते हैं बैकडोर में, और जैसे ही मसला संभलता है तो अगले ही दिन वो अपने हिंदुत्व के एजेंडे पे जो है चले आते हैं। लेकिन ये हिंदुत्व का एजेंडा नहीं है। मैं बार-बार कह रहा हूं कि ये पैतरेबाजी इसलिए है कि एक एग्जाम्पल उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ भी हैं, उनको बदलना होता है इलाहाबाद का नाम प्रयागराज, तो कोई तमाशा इस तरह से ट्वीट नहीं करना होता है, वो सरकारी आदेश दे देते हैं। फैजाबाद का नाम अयोध्या रखा गया तो एक सरकारी आदेश निकल गया। आप आदेश क्यों नहीं निकालते? आप Twitter हैंडल के जरिए आप क्या बताना चाह रहे हो? और मजेदार बात क्या है कि शिवसेना ये कहती है कि भाई संभाजी नगर तो लोगों ने दिल में स्वीकार कर लिया है। अच्छा भाई, आप दिल में स्वीकार कर लो सब कुछ, दिल में ही सब कुछ स्वीकार कर लो, तो दिल में ही स्वीकार कर लो कि हिंदुस्तान जो है वो एक हिंदू राष्ट्र हो गया है, संविधान जो है आप, आपने हटा दिया, आपने सब कुछ कर लिया, तो आप अपने एजेंडे पे इस तरह से आप काम करोगे। दरअसल ये बहलाने, फुसलाने और भड़काने की राजनीति उद्धव ठाकरे कर रहे हैं। कांग्रेस पार्टी की समस्या क्या है कि कांग्रेस पार्टी एक अपने ही फॉल्सहुड के अंदर वो गिरफ्त में वो फंस चुकी है। कांग्रेस कह रही है कि भाई इतिहास पढ़ना जरूरी है उद्धव ठाकरे को नाम बदलने से पहले। ये कोई उस्मान, Osmanabad उस्मान कोई निजाम का सातवां राजा था, उसके नाम पे रखा गया था और उसके बारे में कांग्रेस पार्टी की तरफ से बहुत सारी चीज़ें कही जाती है कि बहुत ईमानदार था, तो ये था वो था। लेकिन दरअसल ये जो Dharashiv, इसका नाम इसलिए बदला जाना चाहिए और बिल्कुल बदला ही जाना चाहिए क्योंकि Osmanabad के पास Dharashiv नाम के केव्स हैं, सात केव्स हैं वहां पे, और वो केव्स इस्लाम से पहले, मोहम्मद साहब से पहले फिफ्थ सेंचुरी में वो केव्स बनाए गए थे और वो बुद्धिस्ट, बुद्ध, बौद्ध भिक्षुकों और बौद्ध मंदिरों का वो एक हिस्सा था। बाद में बारहवीं शताब्दी में इसको जैन मंदिरों में कन्वर्ट कर दिया गया। तो इसका इतिहास इस जगह का ये है कि Dharashiv जो है उस केव का नाम है और वो ऐतिहासिक नाम है, इसलिए इसका बदला जाना जरूरी है। लेकिन पहले ये आपस में तय कर लें कि सरकार कैसे चलानी है, आपस में एक दूसरे के ऊपर सवाल खड़े करके दिन को, समय को बिताना है या फिर कोई कंक्रीट फैसला लेकर के नाम बदलना है या नहीं है, इस पे कोई ठोस फैसला लेना है।
चलिए रुक करते हैं अगली खबर की ओर। अमेरिकी सरकार ने चीन की smartphone कंपनी Xiaomi कॉर्पोरेशन को काली सूची में डाल दिया है। ये कार्रवाई तब की गई जब राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के सत्ता से हटने में एक सप्ताह से भी कम का समय बचा है। वहीं अमेरिकी कार्रवाई से चीन भड़क गया है। चीन की स्थिति खराब हो रही है। वहीं पाकिस्तान में चीनी वैक्सीन को लेकर बवाल मचा है। इमरान खान के पास चीन की ओर मुंह ताकने के अलावा कोई रास्ता नहीं बचा है। भारत ने पहले ही पाकिस्तान को वैक्सीन देने से मना कर दिया है। डॉक्टर मनीष, आखिरकार क्यों Xiaomi पर अमेरिका ने प्रतिबंध लगाया है और पाकिस्तान जिस उम्मीद से चीन की तरफ देख रहा है वैक्सीन को लेकर, क्या वो चीन पाकिस्तान की उम्मीदों पर खरा उतर पाएगा?
देखिए, ये जो Xiaomi कंपनी को ब्लैकलिस्ट में डाला गया है, दरअसल पूरी दुनिया में चीन और उनके समर्थक देशों को ही ब्लैकलिस्ट में डाला जा रहा है, क्योंकि जिस तरीके से चीन ने पूरी दुनिया में कोरोना वायरस को फैलाया और इसके बारे में जितनी भी जानकारी थी उसे छुपाया, उसकी सजा चीन को आज न कल देनी ही पड़ेगी। ये पूरी दुनिया में, हर देश में, वहां के सिविल सोसाइटी में, वहां के लोगों की मांग है, क्योंकि जिस देश की वजह से, जिस साजिश की वजह से इतने लोगों की जान गई है, वो अनपनिश्ड नहीं रह जाना चाहिए। अब वो तो दिक्कत में है ही, वो कानून के बारे में बता रहे हैं, लेकिन अमेरिका में चाहे वो जो बाइडेन साहब की सरकार आ जाए या ट्रंप साहब की सरकार थी, ये सारे लोग इस मत पे एक राय है कि चीन को सबक सिखाना है। अब रही बात आपके दूसरे सवाल की कि पाकिस्तान, पाकिस्तान की स्थिति तो वो आप ये कह सकते हैं कि वो धोबी का वो जो होता है ना, वो घर का ना घाट का, वो सिस्टम हो गया है। वहां की मीडिया पूछ रही कि हिंदुस्तान में तो मोदी ने शुरू कर दिया वैक्सीन देना, इमरान कब देगा? ये तो पर तब्दीली लाने के लिए यहां पे आए थे कि पाकिस्तान को देश का दुनिया का सबसे अव्वल कंट्री में इसको शुमार करने वाले थे, लेकिन वहां लोगों की मौतें हो रही हैं, लोगों की जान जा रही है, तो वैक्सीन कब आएगा? तो ये कह रहे हैं कि भाई हम चीन से वैक्सीन लेंगे। हिंदुस्तान ने वैसे मना कर दिया है कि हम पाकिस्तान को कोई भी वैक्सीन नहीं देने वाले हैं। इमरान खान तो वैसे चीन से वैक्सीन मांग रहे हैं और चीन की सरकार पाकिस्तान के ऊपर बैन लगा रही है। अब मालूम चला वहां एक और घटना घट गई, आप भी हंसेंगे आपको जब मैं ये बताऊंगा कि चीन के साथ तो उनका संबंध चल रहा है, पाकिस्तानी जा रहे थे आ रहे थे। अब हुआ यह कि पाकिस्तान में तो फर्जीवाड़ा तो हर चीज में होता है, यहां से कोरोना टेस्ट करवाते थे लोग और नकली सर्टिफिकेट बनाते थे कि कोरोना नहीं है, और वो चीन चले जाते थे। तो ऐसे बहुत सारे पाकिस्तानी पकड़े गए वहां पे कि जो पाकिस्तान से कोरोना लेकर के चीन पहुंच गए थे और वहां उनकी टेस्टिंग हुई तो वो कोरोना पाए गए। और कितना पुराना है नहीं है वो, वो पाकिस्तान में ग्रसित है कोरोना से, लेकिन फर्जी सर्टिफिकेट बना करके वहां पहुंच जा रहे हैं। तो चीन ने आज पाकिस्तान से सारी फ्लाइट्स को बंद कर दिया और उनके यात्रियों के ऊपर पाबंदी लगा दी है, अब लेते रहो वैक्सीन। अब अमेरिका, अब आप ये देखिए अब इमरान खान क्या करेगा। पाकिस्तान की वो उसको कह सकते हैं उसकी किस्मत में ही अब ये रोना लिखा हुआ है, ये चारों तरफ से बेइज्जत होना इनकी उसके आदत में जो अब शुमार हो गया है।
जी डॉक्टर मनीष, देश दुनिया की तमाम बड़ी खबरों पर हमारे साथ आपके विश्लेषण के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
Khabro ka panchnama में आज इतना ही। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।